डेरी भवनों का निर्वान करते समय निम्न बातों का ध्यान रखना चाहिए भूमी डेरी भवनों के निर्मान के लिए कभी उर्वर भूमी का चुनाव नहीं करना चाहिए रिती वाली भूमी का प्रियोग भी नहीं करना चाहिए क्योंकि वर्षा के दिनों में ऐसी जमीने पानी के कारण फूल जाती है जो भवनों के लिए हनिकारक होती है स्थान वर्णन एवं पानी निकासी देरी भवनों के चुनाव के लिए उचे अस्थान का चुनाव करना चाहिए ताकि वर्षा का पानी सुगमता से बाहर निकल सके पहुंच या परवेश निर्माण के लिए चुनाव किसी ऐसी जगह का करें जो मुख्य सडक मारू से जुड़ा हो देरी भवन की दूरी मुख्य सडक से सौ मिटर के अंदर ही होनी चाहिए इसका कारण ये है कि जितना हम शहर के करीब रहेंगे हमारे लिए उतना आसान होगा दुग्ध या जरूरी चीजों को बाजार तक आसानी से लाने ले जाने के लिए पानी की पूर्ती देरी भवन में हमेशा साफ और ताजे पानी की विवस्था होनी चाहिए ताकि पशु स्वस्थ रह सके और ताजे पानी की उनकी सभी जरूरतें पूरी हो सके तेज हवाओं एवं सूरी की सीधी किर्नों से बचाओ देरी भवन की बनावट कुछ ऐसी होनी चाहिए कि उत्तर दिशा में अधिक से अधिक और दक्षिन की और कम से कम सूरी की रोशनी प्राप्त हो इसके साथ ही अगर तुफान या अन्य कोई परिशानी होने पर पश्वों को तेज हवाओं से बचा हो सके निर्मान की वक्त इस बात का खास ध्यान रखना चाहिए कि जिन जगहों पर वेस्ट प्रोड़क्ट्स हों वहाँ अच्छी तरह सूरी की किरन पहुचनी चाहिए इससे संक्रमन का खत्रा कम होता है बिजली बिजली की जरूरत हमेशा ही डेरी फार्म्स पर होती है क्योंकि अलग-अलग तरह की मशीन और डिवाइसे को चलाने के लिए इलेक्टिसिटी की जरूरत होती है श्रमिक डेरी फार्म के भवन की स्थापना ऐसी जगह पर होनी चाहिए जहां आसानी से हर प्रकार के श्रमिक उपलब्ध हो सके अगली बार कुछ अन्य जानकारियों पर हम चर्चा करेंगे